Hello students, welcome to the amazing platform of NCERT Wallah. So my dear students, आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। आपका solutions chapter जो है वो कंप्लीट होने वाला है आज, राइट right? तो मिठाइयाँ मिठाइयाँ बांट दो यार, क्योंकि सभी बहुत वेट कर रहे थे कि कब सोल्यूशन chapter खत्म होगा। मैम कितनी सारी चीजें पढ़ ली है ना। यस, तो बेटा आज बस एक लास्ट topic बचा है, छोटा सा topic है, वो topic खत्म करेंगे एंड फिर आज हम पूरे chapter से रिलेटेड आपके NCERT के क्वेश्चंस भी करेंगे, कुछ NCERT के क्वेश्चंस करेंगे, कुछ बेटा हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी करेंगे ताकि हमें पता तो लगे कि किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, राइट। यस, तो बेटा किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं ये देखना सबसे इंपॉर्टेंट होता है, वही बेस्ट तरीका होता है आप अपनी प्रिपरेशन को कैसे चेक कर सकते हो। तो मैं आप लोगों को बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बता रही हूं, ध्यान से सुन लो, गांठ बांध लो। ऐसे कहते थे ना मम्मी लोग कोई चीज के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, गांठ बांध लो। तो बेटा गांठ बांध लो कि सारे के सारे सैंपल पेपर्स, पीवाईक्यूज जितने आपको मिल सकते हैं, NCERT के क्वेश्चंस, राइट, ये सारी चीजें बेटा आपको करनी ही करनी है, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे रातों रात जागना पड़े, लेकिन क्वेश्चंस करने हैं। आपको पता है 70 टू 80% पेपर इन्हीं चीजों से रिपीट होता है, तो यानी कि 70 टू 80% मार्क्स आप स्कोर कर सकते हैं अगर आपने ये सारी चीजें कवर की हैं। तो इस चीज को तो भाई गांठ बांध लो, कुछ भी हो जाए मुझे इतनी चीज तो करनी ही करनी है, ठीक है। आज हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे, बाकी आप लोग करेंगे और आप देखेंगे कि कितने आसान क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि मैम ने पढ़ाया है भाई, सब चीजें आपसे हो जाएंगी, सारे क्वेश्चंस आप खुद करेंगे, देखना मैं 100% गारंटी दे रही हूं इसकी चीज की, अगर आपने ढंग से लेक्चर सुने। अब Lectures नहीं देखे और अचानक से आठवें लेक्चर पर आकर कहोगे कि मैम मुझसे तो नहीं हो रहे, तो फिर वो गलत बात है भाई, है ना। तो चलो यार आज का लास्ट topic खत्म करते हैं और फिर शुरू करते हैं सिलसिला क्वेश्चन सॉल्विंग का। तो अब अगर हम सबसे पहले बात करें तो आज हम पढ़ेंगे क्या, Colligative properties हम खत्म कर चुके हैं, उसी से रिलेटेड एक पर्टिकुलर topic है which is your Van't Hoff factor, वो हम पढ़ेंगे एंड उसके बाद में हम इतने सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है। तो चलो यार शुरू करते हैं van't Hoff factor. तो van't Hoff factor की जरूरत क्या थी, van't Hoff factor होता क्या है, चलिए इस सब के बारे में डिस्कशन करते हैं, ठीक है। तो बेटा क्या होता है, मैम ने आपको सबसे पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताई थी जब हमने ये topic शुरू किया था कि Colligative properties जो होती हैं वो क्या होती हैं, अमाउंट पे डिपेंड करती हैं, ठीक है। और यहां पे हमने जितनी भी Colligative properties पढ़ी वो सब किस पे डिपेंड कर रही थी, अमाउंट ऑफ सल्यूट जो आपने नॉन वोलेटाइल डाला था, ठीक है। तो मैं यहां लिख सकती हूं this is directly proportional to the amount, ठीक है, अमाउंट कितने मोल्स हैं, और हम यहाँ पे अमाउंट किसकी देख रहे थे, सल्यूट की देख रहे थे। देखो colligative properties with respect to solute भी हो सकती हैं, सॉल्वेंट भी हो सकती हैं, पर आप जो है मेजरली डिस्कस करते हो सल्यूट वाली, जो आपका नॉन वोलेटाइल सल्यूट होता है, ठीक है। यस, तो अमाउंट ऑफ, मैं यहां लिख दूं नॉन वोलेटाइल सल्यूट, ठीक है, यस yes. तो हमने अभी ये डिस्कशन किया था कि Colligative properties जो होती हैं वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती हैं to amount of non volatile solute. ठीक है मैम, अब मैं आपको एक कंडीशन देती हूँ, अब मैं आपको एक कंडीशन देती हूँ। उससे पहले एक किसी स्टूडेंट का डाउट था, मैं उस डाउट को क्लियर कर दूं बेटा। आप लोगों ने मैम से एक डाउट पूछा था, मतलब काफी स्टूडेंट्स को ये डाउट आ रहा था कि मैम जो रिलेटिव लोवरिंग है ना वो Colligative प्रॉपर्टी है, वो क्या है आपकी Colligative प्रॉपर्टी है, लेकिन lowering of vapour pressure Colligative property नहीं होती। बेटा आज मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रही हूँ जो आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन क्योंकि आप कंफ्यूज हो रहे थे तो मैं आपको बताती हूँ। ये होता है आपका क्या, relative lowering in vapour pressure, RLVP मतलब relative lowering in vapour pressure. तो बेटा relative lowering in vapour pressure जो होता है वो आपकी Colligative प्रॉपर्टी होती है, वो आपकी Colligative प्रॉपर्टी होती है with respect to solute and also solvent. ठीक है, कैसे? अब देखो यहां पर अगर आप इसी को ओपन करके लिखोगे तो डेल्टा पी बाय पी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा one minus mole fraction of solvent के इक्वल भी तो हो जाएगा ना। तो कुछ भी बोल दो, ये इसके भी तो इसकी मोल फ्रैक्शन जो होगी आपकी सॉल्वेंट की मोल फ्रैक्शन जो होगी उसके भी तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ही है, अमाउंट पे डिपेंड कर रहा है। तो बेटा रिलेटिव लोवरिंग प्रॉपर्टी जो होती है वो आपकी Colligative प्रॉपर्टी होती है सल्यूट और सॉल्वेंट दोनों की रिस्पेक्ट में, लेकिन आपके सिलेबस में सिर्फ सल्यूट वाली है इसलिए वो बोल देते हैं कि relative lowering is a colligative property with respect to solute. लेकिन अगर आप लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर की बात करोगे तो लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर क्या होता है ma'am? Delta P is equal to P naught mole fraction of solute, है ना? ये बात समझ आ रही है। अब अगर आप यहां पर ध्यान से देखो तो ये क्या होगा, ये है आपका लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर। अब अगर आप इस लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर की बात करो तो बेटा ये पी नॉट पे भी डिपेंड कर रहा है, ये मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट पे भी डिपेंड कर रहा है। पी नॉट क्या होता है? आपके सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर होता है, यानी कि आप क्या कह सकते हो दैट डेल्टा पी नॉट जो है वो सॉल्वेंट के नेचर पे भी डिपेंड कर रहा है, क्योंकि हर एक सॉल्वेंट का अलग अलग वेपर प्रेशर होगा। तो अगर वो उसके नेचर पे डिपेंड कर रहा है तो वो उसकी अमाउंट पे डिपेंड नहीं कर सकता, यानी कि delta P is not a colligative property with respect to solvent. वो सॉल्वेंट की रिस्पेक्ट में Colligative प्रॉपर्टी नहीं है। लेकिन बेटा अगर आप डेल्टा पी की बात करोगे तो वो आपके सल्यूट के मोल फ्रैक्शन पे ही डिपेंड करता है सिर्फ, यानी कि सल्यूट की सिर्फ अमाउंट पे डिपेंड करता है, और जो सिर्फ अमाउंट पे डिपेंड करे उसकी रिस्पेक्ट में वो Colligative प्रॉपर्टी होगी। तो यानी कि ये जो आपका लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर है ये आपकी Colligative प्रॉपर्टी है with respect to solute. ये सल्यूट की रिस्पेक्ट में है Colligative प्रॉपर्टी, लेकिन सॉल्वेंट की रिस्पेक्ट में नहीं है। लेकिन रिलेटिव लोअरिंग जो है वो दोनों की रिस्पेक्ट में Colligative प्रॉपर्टी है। ये चीज आपको याद रखनी है, आप ऐसे कंफ्यूज मत हो। Colligative प्रॉपर्टी दोनों ही, दोनों ही है, लेकिन किस किस की रिस्पेक्ट में है आज मैम ने आपको वो भी बता दिया, ठीक है। क्योंकि आप लोग कॉमेंट में बड़ी झगड़ा कर रहे थे तो मैम ने आज उस झगड़े को खत्म कर दिया, ठीक है। Thank you, बाद में बोल देना यार, it's okay, ठीक है। चलो अब हम वापस आ जाते हैं अपनी कहानी पे। तो मैम इतना मुझे क्लियर हुआ। तो बेटा अब मैं आपको ना एक कंडीशन देना चाहती हूँ। अब मैं आपको एक कंडीशन देना चाहती हूँ कि आपके पास में एक सोल्यूशन था, आपके पास में एक सोल्यूशन था, प्योर सॉल्वेंट था, मान लो एक प्योर सॉल्वेंट है। आपने इस सॉल्वेंट के अंदर एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला, जैसे अब तक हम डालते आ रहे थे। तो यहां पर आपने इसमें एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला। अगर आपने इसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला है और आपसे कोई पूछ ले कि relative lowering in vapour pressure जो होगा, हम सिर्फ सॉल्यूट के Colligative प्रॉपर्टी की बात करते हैं, तो मैम इसका जो रिलेटिव लोअरिंग होगा वो delta P by P naught होगा और वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा to the mole fraction of solute, है ना मैम। यानी कि रिलेटिव लोअरिंग जो है वो सॉल्यूट की मोल फ्रैक्शन पे डिपेंड करता है। अब जितना ज्यादा आप नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डालोगे उतना ज्यादा रिलेटिव लोअरिंग होगा, उतनी ज्यादा रिलेटिव लोअरिंग की वैल्यू होगी। इतना आप लोगों को क्लियर है, ठीक है बेटा। हाँ, अब मैंने आपको, मान लो मैंने आपको दिया वन मोल NaCl, वन मोल NaCl, और मैंने आपसे पूछा कि बताओ वन मोल NaCl अगर मैं डालूंगी तो वन मोल NaCl, NaCl ना नॉन वोलेटाइल है, ठीक है। तो मैंने आपको बोला कि मान लो आप एक मोल NaCl डालते हो तो कितनी रिलेटिव लोअरिंग आएगी, ठीक है। तो आपने मैथ्स करी, अपनी सारी कैलकुलेशंस करी और आपने कुछ फाइंड आउट कर दिया। लेटर से आपने कहा कि जो delta P by P naught relative lowering होगी वो एक मोल है सल्यूट मेरे पास, एक मोल है मेरे पास सल्यूट, हाँ, तो यानी कि मैम मान लो ये कुछ वैल्यू आ गई आपकी एक्स, ठीक है। तो ये आपने कैलकुलेशन कर ली एक मोल NaCl के हिसाब से और आपने कहा कि भाई इतनी रिलेटिव लोअरिंग आएगी, इतना क्लियर है, कोई इशू नहीं है, हाँ मैम इतनी रिलेटिव लोअरिंग आएगी। लेकिन, लेकिन मैं बोलूं, मैं बोलूं कि आपका आंसर गलत है, क्योंकि जो मैंने कैलकुलेट किया, क्योंकि जो मैंने कैलकुलेट किया वो रिलेटिव लोअरिंग जो थी वो इतनी नहीं आई, वो इससे ज्यादा आई। ये कैसे हो गया, ये कैसे हो गया मैम? तो बेटा अब आप इस चीज को समझोगे वो कैसे आई, ठीक है। तो अब देखो, आपको NaCl पता है कि ये एक नॉन वोलेटाइल सल्यूट है, आपने इस सल्यूट को सॉल्वेंट के अंदर डाल दिया। NaCl जो होता है वो बेटा एक आयनिक कंपाउंड होता है और जैसे ही आप NaCl को सॉल्यूशन में ऐड करते हो, on adding.
NaCl in aqueous solution, जब आप इसको एक्वस सॉल्यूशन में डाल देते हो तो क्या हो जाता है, ये बेटा क्या हो जाता है, डिसोसिएट हो जाता है। ये अपने आयंस में डिसोसिएट हो जाता है। NaCl जो है वो Na प्लस और Cl माइनस में चला जाता है। तो अगर आप यहां पर ध्यान से देखो तो आप क्या देखोगे कि 1 mole NaCl gave 1 mole Na plus ion and 1 mole NCl minus ion. अब बेटा आपने जितनी भी कैलकुलेशन करी वो सारी कैलकुलेशन क्या सोच के करी कि भाई ये डिसोसिएट नहीं होता है, ये एक मोल सल्यूट है तो ये एक मोल ही रहेगा सोल्यूशन के अंदर जाके भी, है ना। आपने तो ऐसे कैलकुलेशन कर दी और आपने एक्स वैल्यू फाइंड आउट कर ली, पर आपको ये नहीं पता था कि अगर आप NaCl को एक्वस सोल्यूशन में डालते हो तो वो एक्वस सोल्यूशन जो है वो अपने आयंस में टूट जाता है, और वो अपने आयंस में टूट जाएगा तो आपको दो मोल मिल जाएंगे। एक मोल NaCl से, एक मोल नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट से आपको अब दो मोल नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिल गए। तो जो आपकी कैलकुलेशन होगी, आपने तो एक मोल के हिसाब से की थी, पर सॉल्वेंट में जाके तो वो दो मोल बन गए, यानी कि कैलकुलेशन जो है वो आपकी सारी गलत हो जाएगी क्योंकि आपने एक मोल करके सोच के सोचा था, लेकिन होने कितने चाहिए थे, दो मोल्स होने चाहिए थे। तो बेटा इसीलिए, इसीलिए आपका जो इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है that is your Van't Hoff factor. तो van't Hoff factor इस चीज का ध्यान रखता है कि जो आप नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल रहे हो वो कितना जाके डिसोसिएट होता है। कई ऐसे भी नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट होते हैं जो किसी सॉल्वेंट में जाके मिल जाते हैं, तो हो सकता है कि आपने कोई चीज के दो मोल लिए हों लेकिन वो पानी में जाके मिलकर एक मोल बन गए हों, तो अगर वो एक मोल बन गए होंगे तो फिर आपकी कैलकुलेशन फिर से गलत हो जाएगी। इसीलिए van't Hoff factor आता है। आई होप आपको समझ आ गया कि van't Hoff factor का, का रोल क्या है। वो सिर्फ आपको ये बताता है कि कितना एसोसिएशन या डिसोसिएशन हुआ है, ताकि आपकी सारी Colligative properties जो हैं वो सही ढंग से हो पाए। ठीक है, अब हम ये समझेंगे, अब हम ये समझेंगे कि van't Hoff factor कैलकुलेट कैसे किया जाता है। ठीक है, तो बेटा दो तरह के मोल्स कंसिडर किए जाते हैं, दो तरह के मोल्स कंसिडर किए जाते हैं। फर्स्ट जो होता है वो होता है एन थियोरेटिकल। अब एन थियोरेटिकल क्या होता है वो मैं आपको साथ-साथ में बता देती हूं। एन थियोरेटिकल से मेरा मतलब है जितने मोल्स मैंने डाले, मतलब कि मैंने एक मोल NaCl डाला था तो मेरे को ये पता है मेरा एन थियोरेटिकल क्या है, 1 मोल। मेरे हिसाब से मैंने एक मोल डाला है, तो ये एन थियोरेटिकल जो होता है वो होते हैं number of moles.
Number of moles added, कितने नंबर ऑफ मोल्स आपने ऐड किए, ठीक है। उसके बाद में आता है N theoretical, uh, sorry N observed. अब एन ऑब्जर्व्ड क्या होता है, आपने एक मोल NaCl डाला था लेकिन वो सोल्यूशन में जाके दो मोल बन गए, एक Na, Na plus का मोल, एक Cl minus का मोल, तो टोटल नॉन वोलेटाइल सोल्यूट अब दो मोल्स हो गए। तो एन ऑब्जर्व्ड क्या हुआ, वो है दो, यानी कि कितने मोल्स आपको सोल्यूशन में ऑब्जर्व हुए हैं। तो यानी कि ये हो जाएगा number of, number of final moles in solution, आपके सोल्यूशन में फाइनल कितने मोल्स आए, ठीक है। और बेटा जो आपका van't Hoff factor होता है, ये इसको रिप्रेजेंट किया जाता है आई से, van't Hoff factor को आई से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो जो ये van't Hoff factor होता है आपका, that is given by N, N observed upon N theoretical. हमेशा आप कैलकुलेट करेंगे जब भी van't Hoff factor, तो आप कहोगे it is always equal to, it is always equal to N observed upon N theoretical, ठीक है। तो अगर कभी भी van't Hoff calculate करना पड़ा तो आपको इस तरीके से मोल्स दिए होंगे और आप फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। I hope यहां तक कोई डाउट नहीं है मैम, van't Hoff factor समझ आ गया, लेकिन इसको यूज कैसे करना है वो भी मैम ही बताएंगी, don't worry. Numericals में हम इसको कैसे यूज करते हैं वो भी मैं ही बताऊंगी। चले करिए स्टार्ट। अब बेटा देखो, मैम ने आपको ये बोला कि हो सकता है कि आपने जो सल्यूट डाला है वो टूट जाए और ज्यादा नंबर ऑफ मोल्स बना ले, हाँ पॉसिबिलिटी है। हो सकता है, हो सकता है कि जो आपने, अ, अ, सल्यूट डाला है, जो आपने नॉन वोलेटाइल सल्यूट डाला है, वो अंदर जाके मिक्स मिल जाए, एसोसिएशन हो जाए। अगर एसोसिएशन हो जाएगी तो नंबर ऑफ मोल्स कम हो जाएंगे, है ना। हाँ, तो बेटा ऐसे अलग-अलग केसेस होंगे, तो हम इस तरीके के सारे केसेस को डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलो तो मैम यहां से जो हमारा केस वन बनता है, यहां से जो आपका केस वन बनता है वो क्या है देख लीजिए। केस वन कहता है when, when dissociation happens, when dissociation happens, ठीक है। जब डिसोसिएशन होगा तो क्या होगा, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा जो आपने इक्विलिब्रियम में लिखा था उस तरीके से लिखना है, अगर नहीं आता कोई बात नहीं, मैं यहां हूं, मैं आपको समझा दूंगी, ठीक है। जब डिसोसिएशन होगा तो मान लो आपके पास में, मान लो आपके पास में पहले, मान लो आपके पास में पहले मैं आपको एक एग्जांपल लेके कराती हूँ, जैसे NaCl का एग्जांपल लेके कराती हूँ, ठीक है। तो मान लो मैंने NaCl लिखा, ठीक है, मतलब मैंने NaCl डाला एक मोल, ठीक है, तो ये जाके बेटा टूट जाएगा।
ये जाके आपका टूट जाएगा और ये आपको Na plus और Cl माइनस दे देगा, है ना। हाँ, तो पहले अगर t is equal to zero time पे जब तक आपने उसको डाला नहीं था, इनिशियली आपके पास एक मोल था, ये कुछ भी नहीं थे उस टाइम पे, आपने इसको सोल्यूशन के अंदर डाला तो t is equal to T time पे क्या हुआ मैम, ये पूरा का पूरा खत्म हो गया, ये पूरा का पूरा, सॉरी ऐसे मत सोचो, अ, ठीक है, हाँ ऐसे समझ लो कि ये पूरा का पूरा टूट गया, ये भी एक बन गया और ये भी एक बन गया, ठीक है। ये समझ आ रहा है आपको, ये समझ आ रहा है आपको, यस। तो बेटा अगर मैं आपसे पूछूं कि आपने एन थियोरेटिकल, आपके हिसाब से आपने जो डाले थे वो एन थियोरेटिकल कितने थे, तो मैम ये जो है मुझे दे देगा एन थियोरेटिकल, थियो लिख दूं समझ आ जाएगा, एन थियोरेटिकल मैम ये होगा। बेटा t is equal to T time पे जब डिसोसिएट हो चुका है तो ये आपका एन ऑब्जर्व्ड होगा, ये आपका एन ऑब्जर्व्ड होगा। तो अगर आप इस केस में van't Hoff factor देखोगे आई, तो वो कितना आ जाएगा, N observed upon N theoretical, N observed upon N theoretical. N observed कितना है upon N theoretical, N observed कितना है आपके पास में टू और एन थियोरेटिकल कितना है वन, तो यहां पर आ गया आपके पास में टू, ठीक है, यस। तो इस तरीके से ढूंढते हैं। अब ये तो मैंने आपको ये दिखाया कि NaCl जो है वो पूरा का पूरा टूट गया, पर बहुत बार पूरा का पूरा नहीं टूटता है, बहुत बार पूरा का पूरा नहीं टूटता है। तो अब हम जनरल फॉर्मूला लिखने वाले हैं। अगर आपको फॉर्मूला डिराइव करने में दिक्कत आ रही है तो आप डायरेक्टली फॉर्मूला याद कर लेना, लेकिन अगर डिराइव करना समझ जाओगे तो आपके लिए अगेन वही चीज जो मैं बोलती हूँ, फॉर्मूला याद नहीं करना पड़ेगा और हमेशा याद रहेगी वो चीज, ठीक है। अब हम इसका एक जनरल एक्सप्रेशन लिखेंगे, तो यहां आ जाएगा जनरल एक्सप्रेशन। तो जनरल एक्सप्रेशन में आपको क्या समझना है, ऐसे समझो कि आपके पास में, आपके पास में A N non volatile solute था, तो आपके पास में A N, A N non volatile solute है, ठीक है। ये एक नॉन वोलेटाइल सल्यूट है जिसको आपने जब एक्वस सोल्यूशन में डाला तो ये एन ए के अंदर टूट गया, तो ये किसमें टूट गया, एन ए के अंदर टूट गया। अब बेटा यहां पे आपको बस एक चीज समझनी है दैट अल्फा जो होता है वो आपका यहाँ पे डिग्री ऑफ डिसोसिएशन है। ये आपको क्वेश्चन में मिलेगा कि कितना डिग्री ऑफ डिसोसिएशन हुआ है। कई बार कहते हैं कि फिफ्टी परसेंट हुआ है तो अल्फा की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव हो जाती है। कई बार कहते हैं सिक्सटी परसेंट डिसोसिएशन है यानी कि अल्फा की वैल्यू जीरो पॉइंट सिक्स हो गई। तो जितना भी परसेंट दिया होता है उसको हंड्रेड से डिवाइड करो, आपको अल्फा की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। अल्फा बता रहा है कि कितना डिग्री ऑफ डिसोसिएशन हुआ है, ठीक है। तो बेटा initially t is equal to zero time पे आपके पास में, आपके पास में ये कितने मोल्स थे, कितने मोल्स है आपके पास में ए एन के? एक ही मोल है, देखो तो मैम वन मोल है, तो यहाँ पे आपके पास कुछ नहीं था, ठीक है। आपने t is equal to T time पे इसको डाला और इसका डिसोसिएशन हो गया। अब इसका डिसोसिएशन आपको कितना दिखाया हुआ है, अल्फा। तो मान लो अल्फा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन हुआ है, तो मैम वन माइनस अल्फा ये रह गया होगा, भी अल्फा डिसोसिएट हो गया तो वन में से अल्फा सब्ट्रैक्ट कर दो, उतना आपका यहाँ पे रह गया होगा, है ना। और मैम ये एन अल्फा बन गया होगा और ये एन अल्फा, जब एक मोल होता है तो आपके पास में एन मोल्स बन, बनते हैं, ठीक है। अब अगर अल्फा मोल डिसोसिएट हुआ है तो आपके पास में एन अल्फा मोल्स बने होंगे, है ना। तो मैम ये क्या हो जाएगा बेटा आपका एन थियोरेटिकल और ये क्या हो जाएगा एन ऑब्जर्व्ड। तो क्या आप यहां से van't Hoff factor निकाल सकते हो? van't Hoff factor आई जो होगा वो आ जाएगा N theoretical N upon N observe, नहीं नहीं, N observed upon N theoretical, ठीक है। यही लिखा था ना पीछे, गलती तो नहीं की थी, N observed upon N theoretical ही था, ठीक है। एन ऑब्जर्व्ड कितना है, इस पूरे को ऐड कर दो, one minus alpha plus N alpha upon N theoretical कितने मोल्स हैं, वन, और वहां पे कुछ भी नहीं है तो वन प्लस जीरो, तो ये कितना हो जाएगा वन। बेटा अल्फा हम क्या कर सकते हैं, कॉमन में ले सकते हैं, तो यहां आ जाएगा आपके पास में अल्फा कॉमन में ले लिया तो n minus one upon one. तो यहां से आपका van't Hoff factor का जनरल एक्सप्रेशन आ गया one plus N minus one alpha, ठीक है। तो ये होता है आपका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन के केस में वैंट हॉफ कैलकुलेट करने का तरीका। आपको अगर डायरेक्टली फॉर्मूला याद करना है आप डायरेक्टली फॉर्मूला याद कर लो, अगर आपको कॉन्सेप्ट समझना है तो आप कॉन्सेप्ट समझ लो, आपकी मर्जी है, ठीक है। मैंने आपको समझा दिया, फिर से समझा देती हूँ। अगर एक मोल होगा तो फिर कुछ नहीं होगा, फिर जब अल्फा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन हुआ है, अल्फा डिसोसिएट हो गया तो वन में से अल्फा चला गया। अब जब अल्फा चला गया तो यहाँ पे एन अल्फा मोल्स बन गए होंगे, तो टोटल आपका एन ऑब्जर्व्ड हो गया, एन थियोरेटिकल होगा, फॉर्मूला लिखा, आंसर निकाल लिया। हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना बेटा, इस केस में, इस केस में आपका van't Hoff factor in case of dissociation, in case of dissociation हमेशा आपका जो van't Hoff factor है वो वन से ज्यादा होगा। जब भी डिसोसिएशन होगी van't Hoff factor की वैल्यू वन से ज्यादा होगी। वन प्लस समथिंग आ रहा है ना, तो हमेशा ये वैल्यू आपकी मोर देन वन ही होगी, ठीक है, यस। और आपके एन की वैल्यू जो है वो आपकी one two three four and so on कुछ भी हो सकती है। अब आपको इसके कुछ एग्जाम्पल्स बता देती हूँ। अब मैं आपको इसके कुछ एग्जाम्पल्स बता देती हूँ। जैसे कि अगर हम NaCl समझे और अल्फा जो है, लेट अस से NaCl जो है उसका अल्फा जो है वो हमने बोल दिया हंड्रेड परसेंट।
ठीक है, अगर इसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन 100% है तो बेटा NaCl का जो van't Hoff factor आएगा वो क्या आ जाएगा, 1 प्लस एन माइनस 1 अल्फा। ठीक है, अब अल्फा अगर आप देखोगे तो कितना है, 100% है, यानी कि 100 अपॉन 100 1 हो जाएगा। तो यानी कि बेटा आप क्या बोलोगे, 1 प्लस जो भी आएगा इंटू 1 आएगा। अब n कितना होगा, NaCl अगर ध्यान से देखो तो अगर पूरा टूटे तो कितने में टूटेगा, दो में टूटेगा, Na प्लस और Cl माइनस में दो, तो यानी कि n की वैल्यू 2 है, तो 2 माइनस 1 दिस इज इक्वल टू 1 प्लस 1 2। तो NaCl के केस में आपका जो van't Hoff factor है 100% डिसोसिएशन हो तो कितना आ जाएगा, 2। एक और, एक और एग्जाम्पल करते हैं। मान लो NaCl ही है और इस बार आपका 50% डिसोसिएशन हो रहा है, ठीक है, तो अल्फा जो होगा वो कितना हो जाएगा, जीरो, अ, 50 अपॉन 100 विच इज 0.5, है ना। ठीक है, NaCl है, van't Hoff factor का फॉर्मूला है 1 प्लस एन माइनस 1 अल्फा। अब बेटा अल्फा की वैल्यू 0.5 है, n कितना होगा, n तो अभी भी 2 ही होगा, अगर वो पूरा टूटे तो 2 में टूटेगा, तो यानी कि 1 प्लस 2 माइनस 1 इंटू 0.5, दिस इज 1 प्लस 1 इंटू 0.5 which is 1 प्लस 0.5 which is इक्वल टू 1.5। तो ये क्या होगा, बड़ा ही होगा। ठीक है, अगर आपको डिग्री ऑफ डिसोसिएशन नहीं दिया हुआ इसका मतलब है कि 100% डिसोसिएशन हो रहा है। और एग्जाम्पल्स बता देते हैं, और एग्जाम्पल्स कर लेते हैं 3 के बाद में बेटा। अब मान लो मैंने आपको बोला यू हैव Na2SO4। अब Na2SO4 के केस में आपको कुछ नहीं दिया हुआ, आप अज्यूम करो कि जो अल्फा है वो आपका 1 है, 100% है। जब कुछ नहीं दिया होता तो 100% होता है। तो फिर से फॉर्मूला van't Hoff factor 1 plus N minus 1 alpha. ठीक है, अब बेटा Na2SO4 में दो Na प्लस आयंस मिलेंगे, एक SO4 2 माइनस मिलेगा, तो यानी कि मैम n की वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी 3। तो ये हो जाएगा 1 प्लस 3 माइनस 1 इंटू 1 विच इज इक्वल टू 1 प्लस 2 विच इज इक्वल टू 3। ठीक है, तो आपको बस ये ध्यान रखना है कि कितने नंबर ऑफ आयंस होंगे वो आपको n की वैल्यू बताएगा। अल्फा अगर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन दिया हुआ है तो उसको 100 से डिवाइड करके डिग्री ऑफ डिसोसिएशन निकाल लो, अगर नहीं दिया हुआ तो मतलब कि वो 100% ही बोल रहा है, तो फिर अल्फा को 1 लेके कैलकुलेशंस कर दो। ठीक है, क्वेश्चंस करेंगे तो डोंट वरी, सारी चीजें क्लियर हो जाएँगी। ओके, तो ये था आपका केस 1। अब हम केस 2 की बात करते हैं। केस 2 कौन सा होगा भाई? मैम केस 2 होगा, केस 2 क्या होगा? In case of, in case of एसोसिएशन। अगर एसोसिएशन हो रहा हो तो क्या होगा इन केस ऑफ एसोसिएशन, ठीक है बेटा। एसोसिएशन के अंदर अगर आपको कभी अल्फा की वैल्यू दी हुई है तो इसका मतलब क्या होगा, एसोसिएशन का मतलब है मैम ये हमें इस बार डिग्री ऑफ एसोसिएशन देगा, डिग्री ऑफ एसोसिएशन बताएगा, ठीक है। अब अगर आप डिग्री ऑफ एसोसिएशन की बात करते हो तो एसोसिएशन कैसे होगा मैम? सोचो कि आपके पास में एन ए मॉलिक्यूल्स हैं, सोचो कि आपके पास में एन ए मॉलिक्यूल्स हैं, तो मैम जब ये एसोसिएट करेंगे तो ये आपको ए एन दे देंगे, है ना। एन ए मॉलिक्यूल्स थे जो एक साथ मिलके एक ही मॉलिक्यूल बना रहे हैं विच इज ए एन, ठीक है। तो मैम अगर t is equal to zero time पे ये वन मोल था तो ये कुछ भी नहीं था। T is equal to T time पे मैम वन में से कुछ n अल्फा, वन में से कुछ n अल्फा डिसोसिएट हुआ। n अल्फा नहीं लिखना, और अगर आप यहाँ पे वन माइनस अल्फा लिख रहे हो तो ध्यान से देखना करना क्या पड़ेगा। अगर मैम वन में से अल्फा डिसोसिएट हो रहा है तो बेटा ये अल्फा बाय एन एसोसिएशन हो रहा होगा। क्यों हो रहा है देखो, जब n मॉलिक्यूल्स एसोसिएट होते हैं तो आपको एक मॉलिक्यूल मिलता है, अगर अल्फा मॉलिक्यूल्स एसोसिएट होंगे तो आपको अल्फा बाय एन मॉलिक्यूल्स मिलेंगे। यूनिटरी मेथड से आपको इसको करना होगा, ठीक है। यस, तो यहां से आप क्या कह सकते हो, ये है आपका n थियोरेटिकल, ये है आपका n ऑब्जर्व्ड, ठीक है। तो मैम van't Hoff factor जो होता है वो होता है n observed upon n theoretical. N observed कितना है, one minus alpha plus alpha by n upon theoretical है total one. This will be equal to one minus alpha plus alpha by n, ठीक है। तो यहां से आपके पास में van't Hoff factor का फॉर्मूला आ जाएगा which will be one, uh, plus alpha one by n minus one, ठीक है। तो ये आपके पास में आपके van't Hoff factor का फॉर्मूला आ गया। कौन से केस में, जब आपके पास एसोसिएशन हो रहा होगा। और बेटा हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना कि एसोसिएशन के केस में van't Hoff factor less than one ही होगा। हमेशा एसोसिएशन के केस में आपका van't Hoff factor will be less than one, ठीक है। I hope यहां तक कोई डाउट नहीं है। इसके बाद में अब अगर, अगर किसी को ये वाला पार्ट नहीं समझ आ रहा, आप डायरेक्टली फॉर्मूला याद कर सकते हो। ये फॉर्मूला आपको याद करना है, ठीक है। मैं आपको बता भी रही हूँ, फॉर्मूला याद करना है तो आप ये फॉर्मूला याद कर लीजिए, अगर कॉन्सेप्ट समझना है तो आप यहाँ से कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, ठीक है। यस, तो मैम दो केसेस हमने डिस्कस कर लिए। अगर आप इसका एग्जाम्पल देखेंगे तो बेटा इसका एग्जाम्पल मैम करवा देती है। एग्जाम्पल इज आपके पास में दो कोई एसिड्स हैं, R C double bond O H, मान लो आपके पास में दो एसिड हैं। तो बेटा जब आपके पास में नॉन पोलर सॉल्वेंट होता है, Non polar solvent. तो नॉन पोलर सॉल्वेंट में जो एसिड्स होते हैं ना वो क्या करते हैं, एसोसिएट हो जाते हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेते हैं, ठीक है। ये आपको पता नहीं है इसलिए मैम आपको बता रही है कि नॉन पोलर सॉल्वेंट में जो एसिड्स होते हैं वो एसोसिएशन कर लेते हैं। तो क्या हो जाएगा, देखो आपके पास है आर, फिर है आपके पास में सी, तो यहाँ आ जाएगा डबल बॉन्ड ओ, यहाँ आ जाएगा ओ और एच। सिमिलरली ऐसा ही एक और आपके पास में आर, फिर आएगा सी, फिर यहाँ आ जाएगा बेटा ओ एच और यहाँ आ जाएगा डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग की बात करेंगे तो यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, और ये क्या फॉर्म कर लेता है, डायमर। डायमर। तो बेटा डायमर क्या होता है, जब एसोसिएशन होता है दो मॉलिक्यूल्स का, जब दो मॉलिक्यूल्स मिलते हैं तो उसे डायमर कहते हैं। ट्राइमर क्या होता है, ट्राइमर वो होता है जब तीन मॉलिक्यूल्स जुड़ते हैं। तो ऐसे ही जैसे जैसे मॉलिक्यूल्स जुड़ेंगे आपको पता लगता रहेगा। और बेटा एसोसिएशन के केस में हमेशा क्वेश्चन में मेंशन्ड होगा। अगर आप अपने पास यहाँ पे नोट में लिखना चाहते हैं तो case of association will always be mentioned in question. आपके क्वेश्चन में नोट बना के इसको लिख लो कि अगर कभी एसोसिएशन होगा तो बेटा क्वेश्चन में मेंशन्ड होगा कि यहां पर एसोसिएशन हो रहा है। लेकिन, लेकिन अगर कोई आपका ऐसा सॉल्यूट है जिसमें डिसोसिएशन हो सकता है तो जरूरी नहीं है कि क्वेश्चन में लिखा हो, आपको समझना है कि इस केस में डिसोसिएशन हो सकता है या नहीं। तो यानी कि आप अगेन बेटा डिसोसिएशन वाले केस में एक नोट बना के यहां पे भी लिख सकते हैं that in case of, in case of dissociation it is not mentioned that dissociation is taking place. We have to figure out on our own. अगर कोई सॉल्ट दिया हुआ है तो आपको खुद से फाइंड आउट करना है कि भैया यहाँ पे डिसोसिएशन हो रहा है। लेकिन अगर कोई क्वेश्चन में एसोसिएशन का केस होगा तो वो आपको बताएंगे कि यहाँ एसोसिएशन हो रहा है, उसके हिसाब से क्वेश्चन को सॉल्व करो। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो हमने इतने केसेस डिस्कस कर लिए हैं। चलो इसके बाद एक लास्ट केस रह गया है which is your case three. Case three. अब केस थ्री क्या कहता है? केस थ्री कहता है that when no association और डिसोसिएशन टेक्स प्लेस। अब एसोसिएशन और डिसोसिएशन दोनों ही नहीं हो रहे हैं, अगर ना एसोसिएशन हो रहा है ना डिसोसिएशन हो रहा है, तो क्या आपको एक चीज समझ आ रही है कि मैम जो मेरा एन ऑब्जर्व्ड होगा वो मेरे एन थियोरेटिकल के इक्वल होगा। अगर ये दोनों इक्वल हैं तो मैम van't Hoff factor जो होगा वो वन के इक्वल होगा, तो जो van't Hoff factor होगा वो वन के इक्वल होगा। जब एसोसिएशन या डिसोसिएशन नहीं होता तो van't Hoff factor जो होता है वो इक्वल टू वन ही होता है आपका। और जैसे आप अभी तक कैलकुलेशंस कर रहे थे बिल्कुल वैसे आपकी कैलकुलेशन से आंसर्स भी आ जाते हैं, ठीक है। ऑल्सो बेटा आपने ये लिख लिया है, आ, क्या चीज, हाँ एग्जाम्पल लिखवाना था बेटा, एग्जाम्पल जैसे कि ग्लूकोज, बेंजीन एक्सेट्रा, ये जो आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं, ये जो आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं बेटा, उन केसेस में एसोसिएशन या फिर डिसोसिएशन नहीं होता और उन केसेस में आपका van't Hoff factor वन रहता है, van't Hoff factor one रहता है, ठीक है। तो आपको बस इस चीज का ध्यान रखना है कि कौन से केस में van't Hoff factor one रहता है, कहाँ एसोसिएशन होगा, कहाँ डिसोसिएशन होगा, और आप सारे क्वेश्चंस को कर सकते हो। अब हम क्या करेंगे, अब हम एक, एक चीज करेंगे बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, अगेन नोट बना के लिखना है। अब हमें Colligative properties सारी की सारी विद van't Hoff factor, अगर आपका van't Hoff factor है तो Colligative properties के फॉर्मूला में क्या चेंज आएगा। देखो आपने अभी तक जितनी भी बात की van't Hoff factor के लिए, आपने हमेशा सल्यूट की बात की, यानी कि जो van't Hoff factor है वो आपके जहां जहां सल्यूट के मोल्स आते हैं वहां वहां पे ऐड हो जाता है, ठीक है। तो यानी कि अगर आप यहाँ पे रिलेटिव लोवरिंग की बात करेंगे तो फर्स्ट होता है relative lowering in vapour pressure. तो relative lowering in vapour pressure में delta P by P naught होता है, जिसको हम बोलते हैं मोल फ्रैक्शन ऑफ सल्यूट के इक्वल, जिसको हम बोल देते थे moles of solute upon moles of solvent, ऐसे बोल देते थे इसको हम डाइल्यूट solutions के लिए एक जनरल फॉर्मूला जो हम लिखते थे, राइट। तो आप इसको क्या लिख सकते हो, moles van't Hoff factor into moles of solute upon moles of solvent. जहां जहां पे आपको सल्यूट के मोल्स दिखते हैं वहां वहां पे van't Hoff factor multiply कर दो, बस इतना ही चेंज आएगा आपके फॉर्मूलाज के अंदर, ठीक है। अब आप कहोगे मैम कि इसका फॉर्मूला एक ये भी तो होता है moles of solute.
upon moles of solute plus solvent. हाँ, लेकिन बेटा आप मोस्ट केसेस में ये फॉर्मूला यूज कर सकते हो। अगर ये कर रहे हो तो यहाँ पे भी van't Hoff factor multiply होगा और यहाँ पे भी होगा, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, पर ज्यादातर आप यही फॉर्मूला यूज करोगे और सारे आंसर्स आपके सही आएँगे। ओके, तो आप बस एक ही बार मल्टीप्लाई कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। बहुत बढ़िया, पहला केस तो समझ आ गया। सेकंड कौन सा था? Elevation in boiling point. अब एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट का फॉर्मूला सबको याद है, delta T, delta T B is equal to K B into molality. अब मोलालिटी की बात करें तो मोलालिटी क्या होता था? Moles of solute upon mass of solvent in KG. तो यानी कि मोल्स ऑफ सॉल्यूट के साथ ही van't Hoff factor आएगा, तो मैम डेल्टा टीबी जो होगा that will be equal to K B, इसको ऐसे लिख सकते थे ना आप, K B into moles of solute upon mass of solvent in KG. अब अगर आप इसमें van't Hoff factor multiply कर रहे हो तो इसका मतलब है कि आप डेल्टा टीबी को क्या लिख सकते हो, van't Hoff factor KB into M, है ना। तो van't Hoff factor के केस में जो आपका एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट होता है उसके फॉर्मूला में बस इतना सा चेंज आता है कि आप इसमें van't Hoff factor multiply कर देते हैं, ठीक है, यस। अब अगर आपको ये समझ आ गया तो क्या आप, क्या आप फ्रीजिंग पॉइंट वाले में केस में लिख सकते हो, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट के केस में बिल्कुल लिख सकते हैं। चलिए लिखते हैं। थर्ड केस हो जाएगा आपका डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। तो डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट के केस में जो आपका डेल्टा टी एफ है वो क्या हो जाएगा, के एफ इंटू एम। अब van't Hoff factor multiply करना है तो delta T F is equal to K F into van't Hoff factor into M. ये आपका इस केस में फॉर्मूला हो जाएगा, बिल्कुल पहले वाले के जैसे ही। समझ आ रहा है? समझ आ रहा है, कोई इशू नहीं है। चलो बहुत बढ़िया। अब हम बात करते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर की। तो फोर्थ है आपका ऑस्मोटिक प्रेशर। तो अगर हम ऑस्मोटिक प्रेशर की बात करें तो ऑस्मोटिक प्रेशर जो था वो दिया जाता था as pi is equal to C R T which is equal to moles of solute upon V into R into T. तो अगर आपको van't Hoff factor multiply करना है तो वो यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा, यानी कि आप क्या बोल सकते हो, pi is equal to van't Hoff factor C R T. तो ये आपका फॉर्मूला हो जाता है van't Hoff factor के केस में किसका, ऑस्मोटिक प्रेशर का। बस क्या किया, सिर्फ van't Hoff factor को मल्टीप्लाई किया। तो जैसे न्यूमेरिकल सॉल्व करते थे वैसे ही करने हैं, बस van't Hoff factor की वैल्यू निकालनी आनी चाहिए, ठीक है, यस। तो I hope यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं है बेटा, बस इतना ही करना है, बस इतना ही करना है, इसके अलावा और कोई कॉम्प्लिकेशन आपको नहीं आएगी, ठीक है। तो आप ये चीजें नोट कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके, मैं बार-बार ऐसे सारी वीडियो सारे चला देती हूँ, आप देख लेना।
ठीक है, यहाँ से शुरू करा हमने, ये लिख लो पहले, वीडियो को पॉज कर लो, फिर ये लिख लो, वीडियो को पॉज कर लो, फिर ये लिख लो, वीडियो को पॉज कर लो, फिर ये लिख लो, वीडियो को पॉज कर लो, फिर ये लिख लो, वीडियो को पॉज कर लो, और फिर ये लिख लो, वीडियो को पॉज कर लो। ठीक है, यस, तो आई होप यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं है। आगे फॉर्मूलाज हैं, फॉर्मूलाज लिख लो, वीडियो को पॉज कर लो, और यहाँ पे भी आप क्या कर सकते हो, वीडियो को पॉज कर लो, फिर हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, लिख लिया होगा, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं भाई। तो अब हम क्या करने वाले हैं मैम, अब हम बेटा करने वाले हैं बहुत सारे क्वेश्चंस, क्योंकि आपका प्रैक्टिस सेशन शुरू हो गया है। ठीक है, यस, तो वो जो van't Hoff factor पे बेस्ड क्वेश्चंस है वो भी इसी प्रैक्टिस सेशन में आ जाएंगे, तो हम कर लेंगे। वैसे तो मैंने आपको बता दिया कि आपको van't Hoff factor कैसे कैलकुलेट करना है। जैसे ही आप van't Hoff factor calculate कर लोगे उसके बाद में तो आपको बस फॉर्मूला में पुट करना है। वैसे क्वेश्चंस तो हम कर भी चुके हैं, है ना। तो चलो अब हम फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। आपको सवालों के जवाब देने हैं, क्योंकि मैंने अपना काम किया, मैंने आपको पढ़ाया है, तो अब आपका काम है सवालों के जवाब देना। तो वीडियो को पॉज करना है और पहले खुद क्वेश्चन सॉल्व करना है। ठीक है, एंड में मुझे बताना है टोटल कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपने खुद से सॉल्व किए थे। ठीक है, चलो फर्स्ट क्वेश्चन जो है, अगर आप देखेंगे मोस्टली बेटा सारे पीवाईक्यूज हैं आपके। ठीक है, पहले हम पीवाईक्यूज करेंगे, फिर हम NCERT बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे, NCERT के क्वेश्चंस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन कहता है, How is the vapor pressure of a solvent affected when a non-volatile solute is dissolved in it? देखो जो डायरेक्ट क्वेश्चन है, define molarity, define molality, define vapour pressure, ये सारे जो क्वेश्चंस है वो मैं नहीं लाई हूँ, क्योंकि ये पीवाईक्यूज तो आपको पता है कि आएंगे और इनकी डेफिनेशंस तो आपको बतानी है। जो थोड़े से ट्रिकी क्वेश्चंस है, I have tried कि मैं वो सारे लेकर आऊं, बाकी आपको सारे पीवाईक्यूज करने हैं, मैं पहले बता रही हूँ, वरना फिर मैम गुस्सा हो जाएंगी सही में, क्योंकि इतनी मेहनत करने के बाद में पीवाईक्यूज नहीं करोगे तो यार मेरा गुस्सा होना बनता है। ठीक है, तो इसलिए करने हैं। चलो बहुत बढ़िया। अब देखो, how is the vapour pressure of a solvent affected when a non volatile solute is dissolved in it. अब आप इसको कैसे बताओगे, आपको पता है क्या करना है, मतलब मैं आपको सिर्फ स्टेप्स बता सकती हूँ, अब यहाँ पे तो करने के लिए पूरा का पूरा आंसर थोड़ी लिखूंगी, लेकिन अब आप याद करो कि मैम ने मेरे को कैसे समझाया था। जब भी पेपर लिखने बैठो तो ऐसे लिखने बैठो कि आप टीचर हो और मैम स्टूडेंट है, या फिर जो चेक कर रहा है आपका पेपर वो स्टूडेंट है, तो आप उसको सच सब चीजें समझाओगे ना। तो आप क्या करोगे बेटा, इस टाइप के क्वेश्चन में आप पहले बताओ कि राउल्ट्स लॉ के हिसाब से सिंपल अगर आपके पास में प्योर सॉल्वेंट है तो उसका वेपर प्रेशर कैसे निकालते हैं। ठीक है, वो हो जाएगा मैम, अ, जो भी हमारी, अ, हम, अगर हमारे पास में एक प्योर सॉल्वेंट है तो उसका जो वेपर प्रेशर होगा वो पी नॉट होगा। ठीक है मैम, क्योंकि वो पूरा प्योर सॉल्वेंट है तो उसकी मोल फ्रैक्शन वन होएगी। अब अगर आपने उसमें नॉन वोलेटाइल सोल्यूट डाल दिया तो अब आपके पास में एक सोल्यूशन बन गया जिसके दो कंपोनेंट्स हैं। फिर आप बताओ कि एक का वेपर प्रेशर तो होगा और दूसरे का वेपर प्रेशर नहीं होगा। फिर आप वो वाली चीज बताना बेटा कि एक का पी नॉट होगा और दूसरे का जो पी नॉट टू होगा वो किस इक्वल टू जीरो होगा, this will not be equal to zero. तो जो टोटल वेपर प्रेशर आएगा वो P naught X A plus ये पी टू नॉट जो होगा वो जीरो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्योंकि, क्योंकि sorry sorry P two naught तो जीरो है ना, तो पी टू नॉट की वैल्यू जीरो हो जाएगी और मोल फ्रैक्शन तो इसकी भी होगी, तो मैम वो हो जाएगी zero into mole fraction of B. तो ये जो है वो आपका पी नॉट एक्स ए के बराबर आ जाएगा। फिर यहाँ से आप बता सकते हो कि जो पी नॉट होगा वो आपका पी टोटल से बड़ा ही होगा, दैट इज प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर हमेशा बड़ा होता है। अब ये सारी चीजें मैं आपको बोल के बता रही हूँ, लेकिन आपको लिख के समझानी है अपनी भाषा में, ठीक है, डायग्राम्स के साथ। जो मैंने आपको डायग्राम बना के नहीं दिखाया था कि अगर प्योर सॉल्वेंट है तो उसका वेपर प्रेशर पी नॉट है, फिर we are adding a non volatile solute, तो वो जो डायग्राम्स नोट्स में बनाए हुए हैं ना बेटा, वो आप ही के लिए बनाए हुए हैं क्योंकि वो आपको नोट एग्जाम में बनाने भी पड़ सकते हैं, ठीक है। ओके, तो how is the vapour pressure of a solvent affected when a non volatile, uh, solute is dissolved in it, हम बता देंगे, इसमें तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ऑल्सो आप यहाँ पे delta P naught vapour pressure, जो लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर है वो भी बता सकते हो कि ये एक Colligative प्रॉपर्टी भी है लोवरिंग ऑफ वेपर प्रेशर। तो जितना ज्यादा वेप-, uh, मोल फ्रैक्शन ज्यादा होगी नॉन वोलेटाइल सोल्यूट की, उतना ज्यादा लोवरिंग होगा वेपर प्रेशर का। तो पूरे चैप्टर में जो भी चीजें पढ़ी है ना सारी रिलेट हो रही हैं, तो जितनी भी उससे रिलेटेड चीजें हैं आपको सारी लिखनी है, ठीक है बेटा। तो मैंने आपको बता दिया इस क्वेश्चन को कैसे करना है, सारी चीजें आपको नोट्स के अंदर मिलेंगी। डायग्राम्स बना के बताओगे ना तो टीचर इंप्रेस हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, अगला कहता है gas A is more soluble in water. कहता कि गैस ए जो है वो ज्यादा सॉल्युबल है वाटर के अंदर than gas B. Gas A water के अंदर ज्यादा सॉल्युबल है गैस बी से, ठीक है। At the same temperature, temperature क्या बताया हुआ है आपको, कांस्टेंट बताया हुआ है, ठीक है। Which one of the following two gases will have the higher value of K H? अब आपसे पूछा कि दोनों में से किसकी हायर वैल्यू होगी के एच की। के एच देखते ही मुझे याद आ गया कि हेनरीज लॉ से ये सवाल मुझसे पूछा गया है, और मुझे पता है, और मुझे पता है कि जितनी ज्यादा सॉल्युबिलिटी होती है, मोल फ्रैक्शन से ही बात कर रहे थे, जितनी ज्यादा सॉल्युबिलिटी होती है उतना ही कम आपका क्या हो जाता है, हेनरीज कांस्टेंट हो जाता है। जितनी ज्यादा सॉल्युबिलिटी उतना कम हो जाएगा हेनरीज कांस्टेंट। तो अगर ए गैस ज्यादा सॉल्युबल है तो ए गैस की सॉल्युबिलिटी ज्यादा है, तो ए गैस का हेनरीज कांस्टेंट जो होगा वो कम होगा, और ज्यादा किसका होगा, बी गैस का। आपसे पूछा था which will have higher value of K H, gas B. अब आप बता सकते हो वाई, क्योंकि मैम, क्योंकि मैम गैस ए और गैस बी जो है वो सेम टेम्परेचर प्रेशर कंडीशंस पे हैं, तो the more the solubility the lesser will be the Henry's constant. Since A gas is more soluble in water and B gas has a lesser solubility, so the Henry's constant value of B will be more than the Henry's constant value of A. तो ऐसे आपको अपनी लैंग्वेज में आंसर्स बना के लिखने हैं, कॉन्सेप्ट को समझना है और सवाल का जवाब देना है, ठीक है। चलो अगला यहाँ तक हो जाएगा। सेकंड देखो, In non ideal solutions, non ideal solutions के अंदर व्हाट टाइप ऑफ डेविएशन, किस टाइप का डेविएशन जो होता है वो शो करता है formation of maximum boiling azeotropes. तो अब आपको यहाँ पर बेटा पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन देना है कि मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप्स जो होते हैं वो क्या होते हैं। पहले ये बताओ कि मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप्स क्या होते हैं, एजियोट्रोप्स क्या होते हैं, मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप्स क्या होते हैं। अब बताना है उसके बाद में कि कौन सी डेविएशन शो करने वाले होते हैं। अब इमेजिन करो मैम ने जो याद करवाया था, अगर मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप है यानी कि बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा है, अगर बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा है तो पक्का मैम, अगर बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज्यादा है तो पक्का मैम वेपर प्रेशर कम हुआ रहा होगा। और वेपर प्रेशर बेटा कम कब होता है, जब बाद वाली इंटरेक्शंस जब स्ट्रांग होती हैं, और अगर वाली इंटरेक्शन ज्यादा स्ट्रांग होती है कौन सा डेविएशन होता है, वो डेविएशन होता है ma'am negative deviation from the Raoult's law. तो यहाँ पर जो आंसर आ जाएगा that will be negative deviation. ठीक है बेटा, तो आपको इस तरीके से समझ आना चाहिए कि वो आपको क्या बता रहा है। फिर उससे रिलेटेड जो जो चीजें पढ़ी है, जो जो डेफिनेशंस पढ़ी है, सारी की सारी डेफिनेशंस लिख दिया करो और बहुत तरीके से पॉइंट्स के अंदर सब एक्सप्लेन कर दिया करो। ठीक है, तो आई होप ये क्वेश्चन भी हो जाएगा। अमेजिंग, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन ये हमने कर लिया। ठीक है, अगला सवाल देखो। अगला सवाल कहता है that if in a solvent n simple molecules of solute combine to form an associated molecule. अब आपको क्वेश्चन में बताया हुआ है कि एक एसोसिएटेड मॉलिक्यूल बन रहा है, राइट। एन सिंपल मॉलिक्यूल्स है, मान लो कोई एन सिंपल मॉलिक्यूल्स हैं ए के और वो एसोसिएट हो रहे हैं, आपको ए एन दे रहे हैं। ठीक है, X is the degree of association. तो यहाँ पर जो आप अल्फा डिग्री ऑफ एसोसिएशन देखते थे उसकी वैल्यू आपको X दी हुई है। Now X is the degree of association, the Van't Hoff factor I is equal to. तो वीडियो को पॉज करो, पहले खुद ट्राई करो और फिर मैम का आंसर देखना। ठीक है, अब देखो मेरे पास ये है और मुझे पता है that initially t is equal to zero time पे जब कुछ भी एसोसिएशन नहीं हुआ होगा तो पक्का मेरे पास अगर ये वन मोल था तो मैम ये मेरे पास कुछ भी नहीं होगा। अब t is equal to T time पे मैम कुछ एसोसिएशन हुआ और अल्फा एसोसिएशन हुआ है, तो मैम ये अल्फा बाय एन बना होगा। अल्फा की वैल्यू आपको x दी हुई है, ये है आपका n थियोरेटिकल और ये है क्या बेटा आपका n ऑब्जर्व्ड।
Van't Hoff factor जो होता है वो होता है ma'am N observed upon N theoretical. N observed जो है वो है मेरा 1 minus alpha plus alpha by N upon ma'am N theoretical total कितना आ रहा है, 1 आ रहा है, ठीक है। तो this is equal to 1 minus, अब बेटा अल्फा की वैल्यू आपको x दी हुई है तो x पुट कर दो, 1 minus x plus x by N. तो ये आपके van't Hoff factor की वैल्यू होनी चाहिए 1 minus x plus x by N. तो अगर आप ऑप्शंस में देखोगे तो 1 minus x plus x by N एक ही दिखाई दे रहा है, तो ऑप्शन 3 जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह के बेटा कंसेप्चुअल क्वेश्चंस आपसे cuet में पूछे जाते हैं, तो आपको कॉन्सेप्ट बिल्डिंग करनी है इस पॉइंट के लिए, ठीक है। आई होप यहाँ तक क्लियर है, इसलिए वो फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं है, समझने की जरूरत है। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। वीडियो को पॉज करना है, क्वेश्चन को पढ़ना है और सॉल्व करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन कहता है दैट एक्सप्लेन वाई, एक्सप्लेन करो क्यों on addition of 1 mole of glucose, जब आपने 1 मोल ग्लूकोज ऐड किया 1 लीटर पानी में तो boiling point of water increase हो गया। आप ये एक्सप्लेन करो। तो बेसिकली क्वेश्चन क्या कहता है उस क्वेश्चन को समझ लेंगे। मैम हमारे पास ना एक कंटेनर था, हमने इस कंटेनर के अंदर 1 लीटर पानी डाला, ये आपके पास में 1 लीटर वाटर है। अगर पानी है तो बेटा यानी कि अभी ये प्योर है, है ना, यस। और आपसे किसका बॉइलिंग पॉइंट का पूछ रहा है बेटा, पानी है तो प्योर है, तो मैम इसका बॉइलिंग पॉइंट टीबी नॉट होगा। जब आप इसमें एक मोल ग्लूकोज डाल दोगे, यानी कि ग्लूकोज जो होता है ना वो आपका नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट होता है, तो आपने ऐड किया है नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट। तो जब आप नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करोगे तो इस कंटेनर में क्या होगा, आप ऐसे बनाओ, फिर आप उनको दिखाओ कि ये देखो इस तरीके से जब आप नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डालोगे तो क्या होगा, इस नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट में जो, अ, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है वो सरफेस के ऊपर आ जाएगा, ठीक है। यस, यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं है, यहाँ तक क्लियर है बेटा, बिल्कुल क्लियर है। ये बेटा इसका जो टेम्परेचर होगा, बॉइलिंग पॉइंट होगा, वो टी बी हो जाएगा। हमें पता है, हमें पता है दैट इसका जो वेपर प्रेशर होता है वो पी नॉट होता है और इसका वेपर प्रेशर पी होता है। I know that, I know that solution का जो वेपर प्रेशर होता है वो हमेशा प्योर वेपर प्रेशर से कम होता है। And we also know that more the vapour pressure at constant temperature, at constant temperature, अगर आप एक पर्टिकुलर टेम्परेचर की बात कर रहे हो तो जिसका जितना ज्यादा वेपर प्रेशर होगा वो उतना ज्यादा वोलेटाइल होगा। ये बात समझ आ रही है। तो more the volatility Lesser is the boiling point, है ना, ये बात समझ आ रही है। Also we know that, also we know that now we can say that जो टीबी है, जो टीबी है वो बेटा आपका ज्यादा बड़ा होगा देन टीबी नॉट, आप ऐसे समझा सकते हो, ठीक है। इसीलिए हम कहते हैं, इसीलिए हम कहते हैं कि जो बॉइलिंग पॉइंट है वाटर का, जब आप उसके अंदर एक non volatile solute glucose add कर दोगे तो उसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि उसका वेपर प्रेशर कम हो गया है, और अगर उसका वेपर प्रेशर कम हो गया है तो ज्यादा टेम्परेचर पर वो बॉयल होगा और उसी वजह से एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट आएगा। तो जो चीजें आपने समझी हैं वो चीजें आपको यहाँ लिखनी पड़ेंगी। अगेन बता रही हूँ बेटा, नोटबुक के अंदर लिखे हुए सवालों के जवाब नहीं दे सकते हो आप जब तक आपको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, ठीक है। आपको खुद से कहानी बनाकर वहां पर समझाना पड़ेगा जैसे मैं आपको समझा रही हूँ, राइट? यस, तो बिल्कुल वैसे ही आपको नोटबुक में डायग्राम्स बना के लिख के समझाना पड़ेगा। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रही हूँ, अगर आप डायग्राम्स बना के समझाते हो ना तो जो टीचर होता है उसको और ज्यादा अच्छे से क्लियर होता है और आपको और बेटर मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। तो थियोरेटिकल क्वेश्चंस इस तरीके से करने चाहिए हमेशा, नोट्स पॉइंट्स में आंसर्स लिखने चाहिए आपको हमेशा, और आपको हमेशा डायग्राम से चीजें एक्सप्लेन करनी चाहिए। ऐसे एक्सप्लेन करो कि सामने वाले को कुछ नहीं आता, सब कुछ आप ही को बताना है। आपको ये भी बताना है कि बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, आपको ये भी बताना है वेपर प्रेशर क्या होता है, उसको कुछ नहीं पता, आप जीरो से उसको सारी चीज एक्सप्लेन कर रहे हो। हर एक आंसर को इस तरीके से एक्सप्लेन करना चाहिए। तो I hope ये क्वेश्चन कर लेंगे हम। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है दैट वीडियो को पॉज करना है और खुद ट्राई करना है। If relative decrease in vapour pressure is 0.4, अगर रिलेटिव डिक्रीज 0.4 है, मैं जो जो चीजें लिखी हैं वो लिख देती हूँ। रिलेटिव डिक्रीज बोला है तो यानी कि delta P by P naught की वैल्यू 0.4 गिवन है। For a solution containing 1 mole of NaCl, तो आपके पास में मोल्स ऑफ सोल्यूट आपको गिवन है 1 मोल और आपको सॉल्वेंट जो है आपका वाटर उसके मोल्स दिए हुए हैं 3, ठीक है, ठीक है, NaCl, then you have 1 mole of NaCl and 3 moles of water, NaCl is dash percent ionized. अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि कितना परसेंट आयोनाइज्ड है, यानी कि बेटा वहां पर आयनाइजेशन या फिर डिसोसिएशन, जो आयनाइजेशन होता है यही बेसिकली आपका डिसोसिएशन है, यानी कि यहाँ पे बेटा आपको इतना समझ आ जाना चाहिए कि van't Hoff factor हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा। और आयनाइजेशन हो रहा है यानी कि डिसोसिएशन हो रहा है, यानी कि आई जो है वो 1 प्लस एन माइनस 1 अल्फा के इक्वल है, ठीक है। आपको अल्फा की वैल्यू निकालनी है, आपको अल्फा की वैल्यू कैलकुलेट करनी होगी, ठीक है। चलो अब इस क्वेश्चन को करते हैं। हमें पता है that delta P by P naught जो होता है वो मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट के इक्वल होता है, यानी कि moles of NaCl upon moles of solute, that is your NaCl plus moles of water. अब आप कहोगे कि मैम आपने यहाँ पे क्यों ये दोनों टर्म्स लिखे, क्योंकि बेटा अगर आप मोल्स देखोगे तो 1 और 3 है, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है और कैलकुलेशन भी इतनी मुश्किल नहीं होगी, इजी ही होगी, तो आपको इसको इसी तरीके से करना है, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये वैल्यू आपको कितनी दी हुई है, 0.4। 0.4 is equal to moles of NaCl कितना है, 1 अपॉन 1 प्लस कितना दिया हुआ है, 3, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर मैम ने एक गलती कर दी ना, देखा मैम ने कहा था कि हर जगह पे जहां जहां पे आपके मोल्स ऑफ सल्यूट आ रहे हैं वहां वहां van't Hoff factor लगाना है, तो यहाँ पे भी van't Hoff factor आएगा और यहाँ पे भी van't Hoff factor आएगा, ठीक है। तो यानी कि ma'am Van't Hoff factor into 1 upon Van't Hoff factor into 1 plus 3, क्योंकि सॉल्वेंट के साथ van't Hoff factor नहीं आएगा आपका, क्योंकि van't Hoff factor सिर्फ और सिर्फ किसके लिए है, सल्यूट के लिए है। अब आपको इसको सॉल्व करना है और यहां से किसकी, van't Hoff factor की वैल्यू निकालनी है। तो चलो निकालते हैं। ये हो जाएगा 0.4 van't Hoff factor plus 4 3 12 हो जाएगा, तो 1.2 is equal to van't Hoff factor, ठीक है। तो यहां से आपका van't Hoff factor ये आ जाएगा 1.2 is equal to इधर चला जाएगा तो 1 में से 0.4 गया तो 0.6 van't Hoff factor, I is equal to 1.2 upon 0.6, right, yes. तो ये आ जाएगा बेटा कितना, आ, मैंने कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक की है क्या? If the relative decrease in the vapor pressure is 0.4 for a solution containing 1 mole of NaCl in 3 moles of H2O, ठीक है, ठीक है, हाँ, तो ये 1 आ गया, ये 2 आ गया, तो मैम आपके van't Hoff factor की वैल्यू आ रही है कितनी, 2, 2 आ रही है। तो बेटा अब आप यहाँ पे आई की वैल्यू 2 लिख सकते हैं, 1 प्लस एन की वैल्यू क्या होगी, आपको NaCl के लिए देखना है। तो NaCl अगर 100% डिसोसिएशन होता तो कितने में डिसोसिएट होता, Na plus और Cl minus में, यानी कि टोटल 2। तो बेटा NaCl के लिए N की वैल्यू 2 होगी, तो मैम 1 प्लस 2 माइनस 1 इंटू अल्फा, तो 2 is equal to 1 plus alpha, तो अल्फा जो होगा वो आपका आ जाएगा 1। अगर आपका अल्फा 1 आ रहा है यानी कि बेटा 100% आपका डिसोसिएशन हो रहा है, 100% यानी कि ऑप्शन 3 जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब ये कैलकुलेशन मैम मिस्टेक भी कर सकती हैं, आप चेक करके मुझे बता देना। तरीका ये होता है, मैंने आपको बता दिया, जस्ट let me know कि ये आंसर सही है या नहीं, एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं। Relative decrease in vapour pressure जो है वो आपको इस पूरे पार्ट का वैल्यू 0.4 गिवन है। This is equal to moles of NaCl, NaCl के आपके पास में मोल्स 1 है, तो 1 into van't Hoff factor upon 1 into van't Hoff factor plus moles of water, water हो गए 3, ठीक है। फिर हमने इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किया, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.1 van't Hoff factor plus ये मल्टीप्लाई होगा 4 3 ज़ा 12 होता है, 12 तो एक 1.2 हो जाएगा, this is equal to van't Hoff factor 1, ठीक है। तो ये हो जाएगा 1.2, 1 में से जब ये सब्ट्रैक्ट होगा तो 0.6 आना चाहिए, मेरे हिसाब से बेटा एब्सोल्युटली करेक्ट है, ठीक है। एक बार फिर से क्रॉस चेक कर लेना एंड let me know कि क्या ये आंसर सही है या नहीं। तो 100% जो है वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर आना चाहिए, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है which of the following is not a colligative property and a very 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 important question. ऐसा क्वेश्चन cuet में आने की बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है। क्यों? क्योंकि ये सबसे ट्रिकी क्वेश्चन है। तो वीडियो को पॉज करो, पहले खुद ट्राई करना है इस क्वेश्चन को, फिर ही मेरा अप्रोच देखना है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर क्वेश्चन में देखें तो which of the following is not a colligative property, आपको ये बताना है। तो इनमें से हमें पता है Colligative प्रॉपर्टी जो होती है वो होती है ma'am relative lowering in vapour pressure या फिर लोअरिंग इन वेपर प्रेशर भी होती है। एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट होता है, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट होता है और ऑस्मोटिक प्रेशर होता है। एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट होता है, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर होता है, बट वेपर प्रेशर नहीं होता। वेपर प्रेशर तो बेटा आपका सिर्फ P या फिर P not, ये सब है। Relative lowering in vapour pressure या फिर लोअरिंग इन वेपर प्रेशर होता तो आपका करेक्ट आंसर होता। यानी कि this is not a colligative property. Vapour pressure colligative property नहीं होती है। वेपर प्रेशर तो हर एक का होता है, चाहे वो सल्यूट हो चाहे वो सोल्यूशन हो, राइट? यस। तो यानी कि ऑप्शन 1 जो है वो आपका करेक्ट आंसर है। और ये बहुत ट्रिकी क्वेश्चन था जहां पे गलती करने की पॉसिबिलिटी रहती है। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके cuet में पूछे जा सकते हैं, तो ऐसे क्वेश्चंस का ध्यान रखना है, ठीक है। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा। नेक्स्ट कहता है which solution has the highest vapour pressure. आपको बताना है कि इनमें से कौन से सोल्यूशन का हाईएस्ट वेपर प्रेशर है। अब बेटा अगर आप वेपर प्रेशर की बात करोगे तो वेपर प्रेशर जो होता है हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। एक second, which of the solution has the highest vapour pressure. तो बेटा अगर आप यहाँ पर वेपर प्रेशर की बात करेंगे, बेटा वेपर प्रेशर नहीं होना चाहिए यहाँ पे इस क्वेश्चन के अंदर, क्योंकि वेपर प्रेशर तो सबका होता है, कैलकुलेट करने के लिए हमें एक्चुअल कुछ कैलकुलेशंस चाहिए होती हैं। इस क्वेश्चन को थोड़ा चेंज करते हैं, which solution has the highest osmotic pressure कर लें क्या? I think यहाँ पे हम ऑस्मोटिक प्रेशर कर लेंगे तो आपको ज्यादा इजी होगा इस क्वेश्चन को करना, ठीक है। You have a question that which solution has the highest osmotic pressure, ठीक है। आपको बताना है कि इनमें से किसका हाईएस्ट ऑस्मोटिक प्रेशर है और आपको कॉन्सेंट्रेशंस गिवन है, ठीक है। ये क्वेश्चन है, तो आप इस क्वेश्चन को कैसे करोगे? अब आपको पता है मैम ऑस्मोटिक प्रेशर जो होता है वो दिया जाता है as pi is equal to I C R T. अब आप कहोगे कि मैम आपने van't Hoff factor क्यों ऐड किया, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखो तो आपके पास NaCl है, आपके पास CaCl2 है, आपके पास Na3PO4।
PO4 है, और ये सब बेटा कंप्लीटली आयनाइज होंगे अपने आयंस के अंदर, ठीक है। तो van't Hoff factor आपको चाहिए। अब अगर आप हर केस में van't Hoff factor calculate कर लें तो कितना आ जाएगा बेटा, यहाँ पे अगर हम ये कंसिडर कर रहे हैं कि 100% आयनाइजेशन हो रहा है, अगर कंप्लीटली आयनाइज हो रहा है तो NaCl जो है वो कितने आयंस में आयनाइज होगा, दो में, तो यहाँ पे van't Hoff factor 2 है। बेटा सुक्रोज जो होता है वो आपका आयनाइज नहीं होता, ठीक है, तो उसका van't Hoff factor 1 ही रहता है, तो मैम ये 1 रहेगा। अगर आप CaCl2 की बात करोगे तो बेटा CaCl2 का जो van't Hoff factor है वो कितना होगा, CaCl2 कितने आयंस में आयनाइज होगा मैम, एक तो Ca2 plus में होगा और दो Cl minus, यानी कि 2 प्लस 1 3 आयंस में आयनाइज होगा, तो van't Hoff factor यहाँ पे 3 हो जाएगा। यहाँ पे आपका van't Hoff factor कितना होगा बेटा, Na3PO4, तो मैम Na3 के 3 आयंस, Na के 3 आयंस और PO4 3 minus का एक आयन, तो टोटल 3 प्लस 1 4, तो मैम यहाँ पे 4 van't Hoff factor होगा। अब बेटा अगर आप ऑस्मोटिक प्रेशर देखो तो दोनों सभी केसेस में टेम्परेचर और गैस कांस्टेंट तो कांस्टेंट ही रहेगा, क्योंकि टेम्परेचर के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी, तो यानी कि मैम टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। तो बेटा अगर टेम्परेचर चेंज नहीं होगा तो आप ये देखो कि I into C, क्योंकि ये वैल्यू तो सबके लिए सेम है, तो यानी कि van't Hoff factor into concentration जिसकी सबसे ज्यादा उसी का ऑस्मोटिक प्रेशर सबसे ज्यादा होगा, है ना। हाँ, तो चलो अब हर केस में हमें बस इनको मल्टीप्लाई करके देखना है। अगर आप इस केस में देखो तो आपका van't Hoff factor 2 है और कॉन्सेंट्रेशन इतनी है, तो C into I into C जो है वो कितना हो जाएगा, 0.04, है ना। इस केस में, अ, van't Hoff factor, अरे यार van't Hoff factor into concentration कितना हो जाएगा, देखो मैम van't Hoff factor 1 है और ये 0.03 है, तो ये आ जाएगा 0.03। चलो इस केस में देखते हैं, इस केस में I into C कितना हो जाएगा, देखो 3 है और ये 0.005 है, तो 5 3 15, तो यानी कि मैम 0.015 हो जाएगा। समझ आ रहा है। अब ये देख लो यहाँ पे I into C कितना हो जाएगा, van't Hoff factor 4 है, यहाँ पे 0.05 है, तो मैम यानी कि 5 4 ज़ा 20 होता है, तो 0.02 हो जाएगा, है ना। यस, आपसे पूछा था कि which has the highest osmotic pressure, तो जिसकी I into C की वैल्यू सबसे ज्यादा होगी, क्योंकि आर टी तो सबके लिए सेम है, तो मैम I into C सबसे ज्यादा किसके लिए है, यहाँ पे 0.02 है, 0.015 है, 0.03 है, 0.04 है, तो मैम फर्स्ट ऑप्शन जो है उसका ऑस्मोटिक प्रेशर सबसे ज्यादा होगा, तो बेटा ऑप्शन 1 जो है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आपको van't Hoff factors को इस तरीके से यूज करके कैलकुलेशंस करने हैं, ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। अगेन बेटा इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे cuet में पूछने की बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है। ठीक है, आई होप यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं है, सब कर लेंगे। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन आपके सामने आ गया है और ये भी आपसे पूछा गया है, ये भी आपका एक पीवाईक्यू ही है। तो चलो बेटा क्वेश्चन को पढ़ो और देखो क्या कहता है क्वेश्चन। कहता है what mass of NaCl, NaCl का क्या मास, मोलर मास आपको दिया हुआ है, must be dissolved in 65 gram of water, यानी कि आपको वाटर का मास दिया हुआ है 65 ग्राम्स, ठीक है, to lower the freezing point by 7.5 degree Celsius. बेटा आपको फ्रीजिंग पॉइंट के लोअरिंग के बारे में बात करें, मतलब मेरे को समझ आ गया कि ma'am depression and freezing point वाला फॉर्मूला लगेगा। और बोला क्या है कि lower the freezing point by 7.5 degree Celsius, तो जितना भी था उससे 7.5 कम कर दिया, यानी कि मैम ये जो वैल्यू है वो मुझे डेल्टा टीएफ की दी हुई है 7.5। बेटा ये चीजें आपको ध्यान लग-, लगानी है कि डेल्टा टीएफ की वैल्यू आपको 7.5 दी है, क्योंकि उसने बोला कि फ्रीजिंग पॉइंट कम हो गया है बाय 7.5, है ना। ऐसे नहीं कहा कि 7.5 से कम हो गया है या फिर इतने से कम होके 7.5 हो गया, नहीं, उसने कहा it has decreased by 7.5, तो डेल्टा टी एफ पूरे की वैल्यू आपको 7.5 गिवन है। Okay, freezing point depression constant आपको के एफ की वैल्यू भी दी हुई है 1.86। Assume Van't Hoff factor for NaCl is, और आपको पूरे van't Hoff factor 1.87 value भी दी हुई है। तो यानी कि मैम डेल्टा टी एफ जो होता है वो होता है van't Hoff factor into K F into molality. अब अगर मैं यहां पर मोलालिटी की बात करूं तो moles of solute upon mass of solvent in KG होता है, mass of solvent in KG होता है, ठीक है। अब मोल्स ऑफ सल्यूट में मुझे मास तो निकालना है NaCl का और मोलर मास मुझे दिया हुआ है, यानी कि मोलालिटी में मास ऑफ NaCl मुझे कैलकुलेट करना है और मोलर मास मुझे कितना दिया है 58.5। इस पूरे को मुझे डिवाइड करना है mass of solvent in KG. Solvent क्या है? वाटर है, वाटर का मास 65 के ग्राम्स गिवन है, केजी में कन्वर्ट करने के लिए 1000 से डिवाइड करेंगे। इस चीज को इसके अंदर पुट कर देते हैं। डेल्टा टीएफ कितना दिया हुआ है 7.5 is equal to 7.5 is equal to Van't Hoff factor 1.87, KF 1.86, molality अभी निकाली mass of NaCl upon 58.5 into 1000 आ जाएगा ऊपर और नीचे रह जाएगा 65। तो सारी चीजें आपको दी हुई हैं, सिर्फ आपको क्या निकालना है, मास ऑफ NaCl। तो NaCl का मास निकालना है, इजी है, कैलकुलेट कर लो और आंसर निकाल लो। तो ये अब आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताएंगे कि कितना मास ऑफ NaCl आया है, ठीक है। यस, आई होप यहां तक किसी को कोई भी डाउट नहीं है। बहुत बढ़िया बेटा, आगे बढ़ते हैं। अब हम कुछ NCERT के क्वेश्चंस करेंगे। देखो ऐसे ही क्वेश्चंस आपके पीवाईक्यूज में हैं, तो आपको अब बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं। Try to solve the questions. मैं जितने पॉसिबल थे मैंने क्लास में कराए, क्योंकि इससे ज्यादा मैं टाइम की बाउंडेशन होती है मैम के ऊपर थोड़ी, ठीक है। तो कुछ दो तीन NCERT के क्वेश्चंस भी करते हैं, then you have to practice yourself. Okay, चलो क्वेश्चन क्या कहता है, that you have a solution of glucose. आपके पास में ग्लूकोज का एक सोल्यूशन है, ठीक है, in water labelled as 10% mass by mass, ठीक है। आपके पास में एक सोल्यूशन है जिसका लेबल है 10% मास बाय मास, तो यानी कि you have 10 grams glucose, glucose आपका सोल्यूट है, ठीक है, in 100 gram solution 10% mass by mass. याद है पहली क्लास की भूल गए कि निकल गया दिमाग से, ये ध्यान रखना, ठीक है। हाँ, what would be the molarity and mole fraction of each component. आपको बताना है कि मोलारिटी क्या होगी, अच्छा मोलालिटी क्या होगी और मोल फ्रैक्शन क्या होगी, इतना बताना है। उसके बाद मैं कहता कि अगर डेंसिटी सोल्यूशन की 1.2 ग्राम्स है, अगर आपको डेंसिटी सोल्यूशन की 1.2 ग्राम्स पर मिलीलीटर गिवन है तो मोलारिटी सोल्यूशन की क्या होगी, ठीक है। तो ये तीन चीजें आपको बतानी है। पहले तो वीडियो को पॉज करो और खुद ट्राई करो, फिर मैं आपको सारे हिंट्स दे दूंगी, ठीक है। हाँ, तो मेरे को इतना समझ आया, तो मैं यहां से क्या कह सकती हूं that moles of glucose जो होंगे वो कितने हो जाएंगे, given mass 10 grams divided by molar mass, बेटा 180 ग्राम्स पर मोल होता है, आपको याद होना चाहिए, ठीक है। मोल्स ऑफ ग्लूकोज आ जाएंगे, कोई इशू नहीं है। आगे देखो, अगर मास ऑफ सोल्यूशन है तो उसको आप mass of solute plus mass of solvent कहते थे, है ना। हाँ, तो भाई मास ऑफ सॉल्वेंट कितना हो, हो जाएगा, mass of solution minus mass of solute, ठीक है। मास ऑफ सोल्यूशन है 100 और सल्यूट क्या है आपका ग्लूकोज, उसका मास कितना हुआ है 10 ग्राम, तो ये आ जाएगा आपका 90 ग्राम्स। तो आपके पास में आपके सॉल्वेंट का मास भी है जो है 90 ग्राम्स। आपको मोलालिटी कैलकुलेट करनी है, मोल्स आपके पास है, मास ऑफ सॉल्वेंट आपके पास में है, तो क्या आप मोलालिटी कैलकुलेट कर सकते हैं? मोलालिटी होगा moles of solute 10 upon 180, mass of solvent in kgs. Solvent क्या है आपके पास है, मास सॉल्वेंट का 90 अपॉन 1000, ठीक है। बस इसको सॉल्व करना है और आपके पास में आपकी मोलालिटी आ जाएगी। पहला क्वेश्चन हो गया। सेकंड क्या था? सेकंड क्या था, मोल फ्रैक्शन निकाल दो। तो मोल फ्रैक्शन निकालने के लिए हमें पता है कि हमें मोल्स ऑफ ग्लूकोज निकालने पड़ेंगे, तो पहले आप मोल्स ऑफ ग्लूकोज ही निकालो। मोल्स ऑफ ग्लूकोज कैसे आएंगे मैम, 10 अपॉन 180, ठीक है बेटा। मोल सेकंड कंपोनेंट क्या है, वाटर है, तो मोल्स ऑफ वाटर कैसे आएंगे सॉल्वेंट का मास आपने अभी निकाला 90 ग्राम्स, तो given mass upon molar mass, तो ये आ जाएगा 18। यहां से मोल्स ऑफ ग्लूकोज भी आ गए, मोल्स ऑफ वाटर भी आ गए। तो क्या आप मोल फ्रैक्शन ऑफ ग्लूकोज निकाल सकते हो? बिल्कुल, क्या हो जाएगा, moles of glucose upon moles of glucose plus moles of water. सारी चीजें आपके पास हैं, बस वैल्यूज पुट करनी है और मोल फ्रैक्शन आ जाएगी आपके पास में किसकी, ग्लूकोज की। वाटर की मोल फ्रैक्शन कैसे निकलेगी? 1 minus mole fraction of glucose. कितना आसान है यार, कितना आसान है, बिल्कुल ऐसे आपको कर देना है। इजी, बहुत इजी, बहुत इजी, वेरी गुड बेटा। तो मैम हमने दो चीजें तो निकाल ली, तीसरी चीज भी तो बोली हुई है। तीसरी क्या है? You have to find the molarity. तो मोलैरिटी कैसे निकालेंगे? हमें पता है दैट मोलैरिटी निकालने के लिए हमें मोल्स चाहिए सल्यूट के और वॉल्यूम चाहिए सोल्यूशन की लीटर्स में, है ना। अगर आप ध्यान से, अगर आप ध्यान से क्वेश्चन में देखोगे तो आपके पास में सोल्यूशन का मास है और आपके पास में सोल्यूशन की डेंसिटी भी है। तो हमें पता है that density is equal to mass upon volume. तो वॉल्यूम जो होगी वो क्या हो जाएगी, मास अपॉन डेंसिटी। मास कितना है 100 ग्राम सोल्यूशन का, डेंसिटी कितनी है 1.2। तो यहां से आपके पास में जो वॉल्यूम है वो आ जाएगी मिलीलीटर्स में। तो आपको मोलारिटी निकालनी है, मोल्स ऑफ सल्यूट यानी कि ग्लूकोज के मोल्स, ग्लूकोज का मास कितना था 10 अपॉन वन एटी हो जाएगा ना मोल्स, तो 10 upon one eighty upon volume of solution in litres. Solution की वॉल्यूम आपके पास मिलीलीटर्स में है 100 अपॉन 1.2, इस पूरे को डिवाइड कर दो 1000 से, तो आपको क्या मिल जाएगा, सोल्यूशन की वॉल्यूम इन लीटर्स। तो बस मोलारिटी निकाल लो, 10 upon one eighty into hundred upon one point two into thousand. बस इसको सॉल्व कर लो और आपको आपकी मोलारिटी भी मिल जाएगी। तो देख रहे हो, सिर्फ और सिर्फ चीजों को इंटर कन्वर्ट करना आना चाहिए। अगर फॉर्मूले रटे होते तो नहीं हो पाता ये क्वेश्चन, बिना फॉर्मूले रटे समझने से क्वेश्चन हो पाता है। ठीक है, यस कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत ही बढ़िया। ठीक है, तो इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को करना है कि आपको क्या दिया हुआ है, बस उसके अकॉर्डिंग आगे बढ़ना है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। कहता क्या है उस क्वेश्चन को पढ़ लो, ये मैम आपको करवा रही है। क्वेश्चन कहता है that you have how many millilitres of 0.1 molar HCl। आपको एचसीएल की मोलैरिटी गिवन है कितनी, 0.1 molar. Are required to react completely with 1 gram of Na2CO3 and NaHCO3। तो आपको बोला गया है कि जो मास है Na2CO3 का और NaHCO3 का, इन दोनों का मास मिलाकर 1 ग्राम है। तो मैम कह सकती हैं कि अगर मास ऑफ Na2CO3 जो है वो x ग्राम्स है तो मास ऑफ NaHCO3 कितना हो जाएगा, 1 माइनस एक्स ग्राम्स।
इतना हो जाएगा, कोई इशू नहीं है यहाँ तक। यस मैम। आपको आगे भी कुछ बोला गया है that they contain equimolar amounts of both. दोनों का मिला के मास तो वन ग्राम है एंड बेटा दोनों के मोल्स जो है वो इक्वल है। इक्विमोलर का मतलब होता है कि दोनों के मोल्स इक्वल हैं। ठीक है, इतना मुझे क्लियर हुआ। बेटा अगर आपके पास में गिवन मासेस है दोनों के, तो क्या आप मोल्स ऑफ Na2CO3 निकाल सकते हो? मैम गिवन मास है x अपॉन मोलर मास कितना होगा बेटा, इसका ऐड कर लो, देखो मोलर मास कितना आएगा, दो Na3, Na3 तो 23, 23 प्लस कार्बन 12 प्लस 48, तो 8 9 10 16 6 1, और ये हो जाएगा 4 4 10 4 4 8 9 10, 106। तो बेटा इसके मोल्स हो जाएंगे x grams upon 106 grams पर मोल। Na2CO3 का मोलर मास जो होता है वो 106 ग्राम्स होता है। सिमिलरली मोल्स ऑफ NaHCO3 भी निकाल सकते हैं हम, बिल्कुल। कैसे निकालेंगे? यू हैव 23 देन 1, फिर आ जाएगा कार्बन 12 देन 48, तो 8 9 10 11 12 13 14, 4 1, ये हो जाएगा 4 5 6 7 एंड 8। ठीक है, तो 84 आ रहा है, तो बेटा ये आ जाएगा 1 माइनस एक्स अपॉन 84 ग्राम्स पर मोल। अब आपने दोनों के मोल्स निकाल लिए हैं और क्वेश्चन में आपको बोला गया है दैट इनका इक्विमोलर अमाउंट है, तो इक्विमोलर है यानी कि 1 और 2 जो है वो दोनों इक्वल हैं, 1 शुड बी इक्वल टू 2। तो यहां से आप कह सकते हो that x upon 106 will be equal to 1 minus x upon 84। ठीक है, तो यहां से बेटा आपके x की वैल्यू कैलकुलेट करोगे 84x is equal to 106 minus 106x। तो अब यहां से क्या हो जाएगा, ये यहां पर आ जाएगा, तो कितनी वैल्यू आ जाएगी देख लेते हैं। आ, ये इधर जाके जाएगा तो 6 प्लस 4 आ जाएगा 0 और ये आ जाएगा 1, फिर ए ये आ जाएगा 9 और 1, 190 आ रहा है क्या? एक तो ना मेरी कैलकुलेशन इतनी खतरनाक है क्या बताऊं। हाँ 190 आ रहा है, ठीक है मैम, तो 190 आ गया। यहां से हम क्या कह सकते हैं दैट 190x is equal to 106, तो x की वैल्यू आ जाएगी 106 अपॉन 190। ठीक है, तो इस तरीके से आप x की वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे। ठीक है, yes ma'am, x is equal to 106, हम्म, ठीक है, 84x, ओके, यहां तक आपकी वैल्यू आ गई होगी x की। आपसे पूछा था that how many millilitres of 0.1 molar HCl are required to react completely with 1 grams. ठीक है, तो बेटा यहां से जब आप x की वैल्यू निकाल लोगे ना, तो आप Na2CO3 के भी मोल्स निकाल लोगे और NaHCO3 के भी मोल्स निकाल लोगे। अब यहां पे एक इंपॉर्टेंट चीज है, ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, यहां पे आपको बस ये याद रखना है दैट 2 मोल्स।
of HCl neutralize 1 mole of Na2CO3 and 1 mole of HCl neutralize 1 mole of NaHCO3। तो ये आपके पास में आ गया, ठीक है। तो यहाँ से आपको एक चीज समझ आ गई है, यहाँ से आपको एक चीज समझ आ गई है कि आपको टोटल कितने मोल्स चाहिए, वो आपको समझ आ गया है कि आपको 2 मोल्स HCl के चाहिए, एक मोल Na2CO3 को न्यूट्रलाइज करने के लिए और एक मोल HCl neutralise करने के लिए एक मोल NaHCO3 चाहिए, ठीक है। यस, तो बेटा बस इस इंफॉर्मेशन को आपको यूज करना है, इस इंफॉर्मेशन को आपको यूज करना है। यहाँ से आपके पास में दोनों के मोल्स आ जाएँगे and you can find out the molarity. तो यानी कि आप यहाँ से क्या कह सकते हो, ये आ गया आपके पास में 2 moles of HCl, yes, okay. तो you have 2 moles of HCl which will neutralize 1 mole of Na2CO3 and you have 1 mole of HCl which will neutralize 1 mole of NaHCO3, right? Yes, तो यहाँ से आप मोल्स ऑफ HCl calculate कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप ये देख लो कि यार अगर एक मोल Na2CO3 के लिए 2 मोल्स चाहिए होते हैं तो यहाँ पर टोटल आपको मोल्स ऑफ HCl कितने रिक्वायर्ड होंगे अगर आपके मोल्स जो हैं वो यहाँ पर x upon 106 हैं, तो आप क्या कह दोगे that moles of HCl will be 2 into x upon 106। और यहाँ पे मोल्स ऑफ HCl कितने हो जाएँगे, इक्वल नंबर में ही चाहिए, तो कितने गिवन है आपको, 1 माइनस एक्स अपॉन 84, तो 1 माइनस एक्स अपॉन 84, ये है आपके टोटल नंबर ऑफ मोल्स, ठीक है। तो इसको बोल दो 3 और इसको बोल दो 4, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, 3 और 4 बोल दिया। Now total moles of HCl जो आपको रिक्वायर्ड होंगे that will be 2x upon 106 plus 1 minus x upon 84, ठीक है। और यही जो मोल्स हैं बेटा वो आपके molarity into volume of HCl के भी इक्वल होंगे, है ना? यस। तो बस अब क्या है, 2x upon 106 plus 1 minus x upon 84 is equal to molarity कितनी दी हुई थी क्वेश्चन में, 0.1 मोलर गिवन है, तो 0.1 इंटू we. अब x की वैल्यू तो पहले ही निकाल लोगे, वो यहाँ पे पुट कर दो और फिर यहाँ से आपकी v volume जो है वो आ जाएगी। ये थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन था पर आपको इसको बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से ध्यान रखना है क्योंकि ये आपका एक NCERT का क्वेश्चन है। तो ये वाली जो चीज थी वो आपको नहीं पता थी, तो ये आप नोट बनाकर अपने पास लिख सकते हैं, ठीक है। I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा बेटा।
ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था, तो एक बार फिर से समझ लेना क्या करना है। बस कुछ नहीं, सबसे पहले हमें मोल्स ऑफ Na2CO3 और NaHCO3 निकालने हैं। इक्विमोलर दिया हुआ है तो दोनों को इक्वेट करेंगे तो इक्विमोलर से हमारे पास में x की वैल्यू आ जाएगी। X की वैल्यू आ गई यानी कि आपने इसके भी मोल्स निकाल लिए और इसके भी मोल्स निकाल लिए। अब इसके मोल्स और इसके मोल्स से आप HCl के मोल्स निकाल सकते हैं कि कितने कितने रिक्वायर्ड होंगे। अब टोटल पूरे सोल्यूशन में कितने मोल्स ऑफ HCl use हुए हैं वो ऐड होके आ जाएंगे, और जो मोल्स यूज हुए होंगे वही तो मोलैरिटी इंटू वॉल्यूम के भी इक्वल होंगे। तो अगर मोलैरिटी इंटू वॉल्यूम के इक्वल होंगे तो वो लिख दो, और यहां से आप वी वॉल्यूम कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, थोड़ा सा हाई लेवल क्वेश्चन था but try to understand it. Okay, yes, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, अमेजिंग। ठीक है, अब अगर हम देखें तो हमारे पास में बहुत सारे क्वेश्चंस अभी भी बाकी हैं, तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। आगे के सारे क्वेश्चंस मैं होमवर्क देने वाली हूँ, ठीक है, क्योंकि आप कर सकते हैं क्वेश्चंस को। ठीक है, अगर कोई डाउट रहेगा तो लेट मी नो, मैं अपने अगली क्लास के सेशन में आपसे वो डिस्कस कर दूंगी। तो क्वेश्चन कहता है that a solution is obtained by mixing 300 grams of 25% solution and 400 grams of 40% solution by mass. तो अगर आपके पास में कोई 25% सोल्यूशन है बाय मास, तो इसका मतलब है you have 20 grams of solute present in 100 gram of solution. दूसरा क्या दिया हुआ है, 40% सोल्यूशन। तो बेटा 40% सोल्यूशन का मतलब है you have 40 gram solute in 100 grams solution. अब बोलता कि जो 25% वाला सोल्यूशन था उसके सोल्यूशन का मास 300 ग्राम है। अब बेटा अगर 100 ग्राम में 25 ग्राम प्रेजेंट है और आपके पास में ये 300 ग्राम्स है, तो अगर इसको इंटू 3 करके 300 ग्राम सोल्यूशन कर रहे हो तो इसको भी इंटू 3 कर दो, ये हो जाएगा 75 ग्राम्स, यानी कि 75 ग्राम्स सल्यूट आपका 300 ग्राम सोल्यूशन के अंदर प्रेजेंट है। सेम यही ट्रिक यहां पे यूज करो। देखो अगर 100 ग्राम में 40 ग्राम सल्यूट है, आपके पास में 40% वाला सोल्यूशन कितना है, 400 ग्राम। तो मैम अगर इसको मैं 4 से मल्टीप्लाई करके 400 ग्राम्स कर रही हूं सोल्यूशन, तो इसको भी 4 से मल्टीप्लाई कर देते हैं और ये हो जाएगा 160 ग्राम सल्यूट, राइट? यस। तो टोटल मास ऑफ सल्यूट आपके पास कितना आ गया, 75 प्लस 160, राइट? यस। तो ये हो जाएगा आपके पास में 5, 6 और 7, ये हो जाएगा आपके पास में 3 और 1, 235 ग्राम्स। ठीक है, सिमिलरली टोटल मास सोल्यूशन का कितना हो गया आपके पास में, 300 प्लस 400 विच इज इक्वल टू 700 ग्राम, है ना। आपसे पूछा गया calculate the mass percentage of the resulting solution. बहुत इजी है भाई, मास बाय मास परसेंट होता है मास ऑफ सल्यूट ग्राम्स के अंदर upon mass of solution grams के अंदर इनटू 100।
Easy. Mass of solute 235, mass of solution 700 into 100, answer आ गया आपका। इसको सॉल्व करो और आपके पास में आपका आंसर बिल्कुल तैयार होगा। इतना percent mass by mass solution है आपके पास, ठीक है। यस, तो बेटा ऐसे ही क्वेश्चंस है, इतने ही इजी इजी क्वेश्चंस हैं आपके पास में, ठीक है। यस, तो ये आगे के सारे NCERT क्वेश्चंस हैं, ट्राई कर लो इन क्वेश्चंस को, ठीक है। मैं आपको ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस करा चुकी हूँ, तो I hope आप कर पाएंगे। मैं आपको होमवर्क देके जा रही हूँ, this is your homework question, ठीक है। ट्राई करो, जो नहीं होगा just let me know. Majority of बच्चे जिनसे नहीं होगा मैं वो वाला क्वेश्चन आपको सॉल्व करवा दूंगी, ठीक है। यस, तो ये होमवर्क क्वेश्चन है, ये होमवर्क क्वेश्चन है, ये होमवर्क क्वेश्चन है, and this is also your homework question, ठीक है। यस, तो इतने क्वेश्चंस जो हैं वो आपके होमवर्क क्वेश्चंस हैं। चार क्वेश्चंस मैम आपको होमवर्क दे रही है। इनफैक्ट आपको पेपर की तैयारी के लिए सारे क्वेश्चंस खुद से ट्राई करने हैं, पूरी NCERT, सारे सैंपल पेपर्स एंड सारे पीवाईक्यूज, ठीक है। यस, तो I hope आपको आज का सेशन इंटरेस्टिंग लगा होगा, मजेदार लगा होगा, क्योंकि हमने छोटा सा पार्ट पढ़ा एंड then हमने क्वेश्चन प्रैक्टिस करी। मैंने आपको पीवाईक्यूज करवाए एंड दिखाया कि बेटा किस तरह से कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, cuet के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होते हैं, हमने उसकी भी डिस्कशन की, ठीक है। यस, तो बेटा तैयारी करो, कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपका solutions chapter कंप्लीट हो गया है एंड I wish कि आपको सारी चीजें क्लियर भी हुई होंगी, ठीक है। मुझे तो बहुत मजा आया आपको ये वाला चैप्टर पढ़ाने में। आप मुझे जरूर बताना कि आपको कैसा लगा ये पूरा चैप्टर, हम्म, पूरे चैप्टर, चैप्टर के बारे में आपको मैम को बताना है, ओके। यस, अ, जाने से पहले, जाने से पहले आज मैम आपको एक स्टोरी सुनाना चाहेंगे। एक छोटी सी स्टोरी है, आपको अच्छी लगे तो बहुत बढ़िया, इट विल मोटिवेट यू। बहुत बार, बहुत बार आप कभी भी आप, आपको बहुत फर्क पड़ता है कि दूसरे आपके बारे में क्या सोचते हैं, है ना। तो चलो अब मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही मजेदार सी स्टोरी बताती हूँ। अ, एक टेबल था जिसके ऊपर एक डायमंड पड़ा था, एक टेबल था जिसके ऊपर एक डायमंड पड़ा था और एक मिठाई पड़ी थी। एक टेबल पे एक डायमंड पड़ा था और मिठाई पड़ी थी, ठीक है। तो बहुत सारी चींटियां आईं और वो सारी चींटियों ने उस मिठाई को खाना शुरू कर दिया। उस मिठाई को सबने एक साथ इकट्ठे होके उठाकर ले गई, ठीक है। लेकिन वो डायमंड वही रह गया। अगर आप मिठाई की बात करो तो वो तो 100-200 रुपए की होगी, लेकिन डायमंड तो कितना महंगा होता है, है ना। लेकिन चींटियों ने क्या चूज किया? चींटियों ने उस मिठाई को चूज किया, उस डायमंड को चूज नहीं किया। वहीं पर अगर आप जाते तो आप उस डायमंड को चूज करते, क्योंकि वो इतना कॉस्टली है, इतना सुंदर होता है, राइट। यस, तो बेटा इससे हम एक चीज समझते हैं कि आपकी वर्थ क्या है।
वो जब राइट पर्सन जो है वो देख लेगा तो आपको आपकी वर्थ पता चल जाएगी। कभी भी कोई टेस्ट में आपके मार्क्स नहीं आए हैं अगर, तो आप उससे खुद को वर्थलेस फील मत करो। अभी आपका टाइम नहीं आया है, जब आपका टाइम आएगा ना, जब आपका टाइम आएगा तो आपकी वर्थ सबको दिखेगी, जैसे वो डायमंड की वर्थ सबको दिख रही थी, राइट? यस। तो बेटा ये चीज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कभी भी अपनी अहमियत को ना भूलें। आपसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई नहीं है इस दुनिया में, आपके लिए भी और आपके आसपास के लोगों के लिए भी। आपको सिर्फ अपने आप को प्रूव करना है। जब राइट टाइम आएगा तो आप अपनी इंपॉर्टेंस, आप अपनी अहमियत प्रूव कर पाएंगे। बस उस समय का इंतजार करो और मेहनत करते रहो, चमकते रहो उसी हीरे की तरह, राइट? यस। तो I hope आपको अच्छा लगा होगा और इससे मोटिवेट होकर आप बहुत सारे सवाल करेंगे और मैम को जरूर बताएंगे कि कितने क्वेश्चंस इन सारों में से आपके सही हुए थे, ठीक है। 15 क्वेश्चंस मैम ने कराए हैं, जस्ट let me know कि कितने क्वेश्चंस आपके सही हुए हैं, ठीक है। 15 में से अपने आप को मार्क्स देना और मम्मी को भी जाके बताना है, ठीक है। यस, ओके बेटा, नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं, तब तक all the very best, thank you so much.